Hello everyone. So now let us start how to calculate quartile deviation or quartiles in case of continuous series. अब आपको पिछली दो वीडियोस डिस्क्रीट सीरीज और इंडिविजुअल सीरीज देख के समझ में आ गया होगा कि quartiles बेसिकली Median जैसे ही होते हैं, बस जहां पर टू से डिवाइड करते हैं in place of two we divide in के लाइक इन विद फोर, क्योंकि quartiles सीरीज को फोर इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। Rest of the procedure is same as of median. So let us see. अब इस क्वेश्चन में आपको बोल रहा है calculate lower quartile and upper quartile. मैंने आपको बताया हुआ lower quartile is Q one, upper quartile is Q three. तो सेम जैसे हम Median के केस में क्या करते थे, data as it is given होता था, हम सबसे पहले निकालते थे क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, क्योंकि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हमारी फ्रीक्वेंसी है। तो अगर हम चेक करेंगे sixteen, fourteen, twenty three, seventeen, seven, three, इनको अगर हम टोटल करेंगे तो हमारा सिग्मा एफ का टोटल जो है वो अस्सी आएगा। तो अब जब हम क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का टोटल करेंगे लास्ट में वो भी अस्सी ही बनेगी। तो let us see, first case में सिक्सटीन, तो we will write है sixteen, sixteen plus fourteen thirty, thirty plus twenty three fifty three, fifty three plus seventeen seventy, seventy seven and eighty. तो देखिए दोनों मैच हो गए। अब सेम प्रोसीजर जैसे मैंने आपको डिस्क्रीट सीरीज के केस में समझाया। अब लेकिन यहाँ पर क्या होता है, फॉर्मूला थोड़ा सा चेंज होता है, क्योंकि डिस्क्रीट और इंडिविजुअल में हम फॉर्मूला यूज करते हैं एन प्लस वन, लेकिन हम इस केस में यूज करते हैं continuous series के केस में एन अपॉन फोर्थ टर्म। तो n upon four eighty divide by four, तो ट्वेंटियथ टर्म अगेन किसमें लाई करेगी ट्वेंटियथ टर्म, सिक्सटीन के बाद थर्टी, तो ट्वेंटी इसके बीच में आएगा, थर्टी से बड़ा, तो हमारी कौन सी टर्म होगी, lies in ten to twenty, जैसा Median में करते थे। तो सेम फॉर्मूला भी वही सेम होगा, Q one is equal to L one plus I upon F. अब एन बाई टू की जगह क्या हो जाएगा, एन बाई फोर, क्योंकि यहाँ फोर है, माइनस सी एफ। तो ये तो इसकी फ्रीक्वेंसी हो गई जो हमने सीरीज सेलेक्ट करी है ये वाली, और इससे ऊपर वाली ये सी एफ हो गई। I hope ये अब आपको पता ही है। तो एल वन कितना है इन दोनों में, लोअर लिमिट टेन, आई दोनों में difference ten, F F stand for frequency, जो कॉलम हमारा आया उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है फोर्टीन, एन बाई फोर की वैल्यू कितनी निकाली आपने twenty, minus C F, C F होता है जो हमने ये सेलेक्ट किया है थर्टी, इससे ऊपर वाला क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी होता है, सी एफ वो वाला होता है, तो माइनस सिक्सटीन। तो आप चेक कीजिए कितना बनेगा ये हमारा, तो ten plus ten upon fourteen into four, ठीक है। तो अगर आप इसको सॉल्व सॉल्व करेंगे, जैसे अब इसमें जनरली हम ऐसे करते हैं टू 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 जा फोर, टू सेवन जा, तो ट्वेंटी डिवाइड बाय सेवन, तो ये आपको जो नेट आंसर मिलेगा ten plus two point eight six, तो आपका आंसर आएगा ट्वेल्व पॉइंट एट सिक्स। ये हमारा Q one की वैल्यू आ गई है। I hope it is understandable to you. Next value हमें निकालनी है Q three की। तो जैसे Q one में हमने फॉर्मूला लगाया एन बाय फोर, यहाँ लगाएंगे three n by fourth term, three n by fourth term. तो देखिए या तो आप ऐसे लिख दीजिए three eighty upon four, eighty upon four twenty है, तो ट्वेंटी इंटू थ्री कितना हो गया, sixtieth term lies in, check कीजिए किसमें लाई करेगा, फिफ्टी थ्री और सिक्सटीन दोनों के बीच में, तो बड़ा कौन सा है सेवेंटी, तो इसके आगे कौन सी वैल्यू है थर्टी टू फोर्टी, तो lies in thirty to forty. Same formula हमारा ये लगेगा, एल वन, कई जगह पे एल वन कई जगह पे एल लिखा होता है, उसका एक ही मतलब होता है, plus I upon F n by four minus C F. कुछ केसेस में ये वाली वैल्यू आई की जगह आती है और आई इंटू में चला जाता है, उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि ये मल्टीप्लाई में है। आप ए इंटू बी लिखो या बी इंटू ए, बात तो एक ही है। तो देखिए लोअर लिमिट कितनी है इसकी थर्टी, गैप इन दोनों में कितने का है टेन, इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है seventeen, n by four sixty minus C F, C F of upper one, seventy से ऊपर वाला सी एफ कितना है फिफ्टी थ्री, तो thirty plus ten upon seventeen into seven, तो सेवेंटी अपॉन सेवनटीन हो गया। तो आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा फोर पॉइंट वन टू, तो आपका जो नेट आंसर आएगा that will be thirty four point one two. तो ये हमारा लोअर quartile और अपर quartile आ गया है। यही दो वैल्यूज वो हमें निकालने के लिए बोल रहा था, lower quartile and upper quartile. अब आपने पिछली वीडियोस में भी देखा है, जनरली क्वेश्चन हमारा यहाँ खत्म हो गया, बट वो बोलते हैं quartile deviation निकालो, तो वो क्या होता है Q three minus Q one upon two, तो thirty four point one two divide minus twelve point eight six upon two. तो अब चेक कीजिए कितना आंसर आएगा, you have to check it out, thirty four point one two minus twelve point eight six divide by two, तो ये आएगा टेन पॉइंट सिक्स थ्री।
Ten point six three, this is our quartile deviation. अब आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे कोफिशिएंट ऑफ quartile deviation क्या आएगा। इसका फॉर्मूला मैंने आपको डिस्क्रीट और इंडिविजुअल में भी बताया है, मैं दोबारा बता देता हूँ। Q three minus Q one upon Q three plus Q one, zero point something आएगा। आप कमेंट बॉक्स में मेंशन करेंगे कि how much answer you are getting. This is your part to be discussed and you have to mention in comment. आप जब कमेंट करेंगे तो उससे मेरे को भी एक मोटिवेशन मिलेगा कि आप लोगों कितने लोग वीडियोस को देख रहे हैं और उसके साथ क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। Because आपने चेक किया होगा जितने भी आपके statistics के कॉन्सेप्ट थे मैंने उनको सबको एक ऑर्डरली फॉर्म में बनाया हुआ है। तो अगर आप उसमें कमेंट करके बताएंगे तो I will reply answer is correct और not, then it's a boosting sign for me to make more videos. Thank you.